Hello everyone, welcome back to Saksham family. और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फंडामेंटल कंप्यूटर्स के बारे में। तो जैसे कि आप सभी लोग भली भांति जानते हैं कि uksssc ने सिलेबस में अपडेशन थोड़ा किया है। सिलेबस को अपडेट करके सिलेबस में अभी ऐड कर दिया गया है कंप्यूटर्स को। तो अभी आपके जो भी एग्जाम आने वाले हैं वहाँ पे अब आपको computer भी देखने को मिलेगा। ये मान के चलिए कि अक्सर हम जो computer होता है उसे थोड़ा लाइटली ले लेते हैं, लेकिन अब आपको ये लाइटली बिल्कुल भी नहीं लेना है। वो इसलिए क्योंकि एक computer आप समझ सकते हैं फोर टू फाइव मार्क्स आपको मेरिट में ऊपर भी लेके जा सकता है और मेरिट से बाहर भी कर सकता है, और यही मार्क्स आपको किसी एक अच्छी पोस्ट तक भी लेके जा सकते हैं। इसलिए आप computer को छोड़ के नहीं जा सकते हैं। इसलिए इस चैनल पे आज से आपको computer की क्लासेस भी मिलेंगी, जो आपके uksssc हो या फिर अगर आप ट्रिपल सी का अगर आपका एग्ज़ाम है या फिर अभी आ, कभी आप दोगे तो ट्रिपल सी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी वो मैं यहाँ पे आप सभी को करवाने वाला हूँ। तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको फ्यूचर में हर एक नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसे कि आप लोगों के सामने भी दिख रहा है, ये आपका जो है computer का सिलेबस है जो आयोग ने डिसाइड कर दिया है कि भाई जो भी चीज़ें आएंगी वो यहाँ से आएंगी। तो अभी देखिए यहाँ पे जो computer का रहने वाला है आप सभी लोगों के एग्जाम में, तो पहले तो ये था कि भाई सौ नंबर का पेपर आएगा। सौ नंबर के पेपर में कोई इतना ज़्यादा ये नहीं होता था कि आयोग को ये था कि भाई हमें ये भी देना है, इस सब्जेक्ट से भी देना है, इस सब्जेक्ट से भी देना है। उस समय थोड़ा लिमिटेशन थी, लिमिटेड आपके पास क्या था, कंटेंट हुआ करता था। लेकिन अभी क्या है, अभी अभी जो सारी चीज़ें हो गई हैं वो हो गई हैं ऑनलाइन। अब ऑनलाइन के सिस्टम में क्या हो रहा है कि डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट्स हैं, ठीक है, शिफ्ट वाइज पेपर हो रहे हैं। और शिफ्ट वाइज पेपर होने से क्या होता है, आयोग के पास अभी चांसेस, खुले चांसेस है, मतलब आयोग के पास अब लिमिटेशन नहीं रही है। अभी आयोग क्या कर सकता है, उसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकता है। अब उसको क्या करना है, आयोग को बहुत सारे क्वेश्चन पेपर बनाने, भाई सारे एक जैसे क्वेश्चन पेपर तो बनाएगा नहीं। अब बहुत सारे क्वेश्चन पेपर बनाने हैं, it means अब जो है क्वेश्चनों का दायरा बढ़ जाएगा। अब क्वेश्चनों का दायरा बढ़ेगा तो वहाँ पे आपको computer के क्वेश्चन भी ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और इसका वेटेज मान के चलिए फोर टू फाइव मार्क्स का computer आपके एग्जाम में पूछा गया है, जो अभी इससे पहले एग्जाम हुए हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन आए हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी के क्वेश्चन आए हैं, जो अक्सर एग्जाम में नहीं पूछे जाते थे। वो इसीलिए है क्योंकि अब क्वेश्चन पेपर एक जैसा तो बनेगा नहीं। क्वेश्चन पेपर अब आप उनको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन उठा के देने पड़ेंगे। पहले जो उत्तराखंड होता था वो एक लिमिटेड होता था, अब उत्तराखंड भी लिमिटेड ना नहीं रहा, ठीक है। तो अब उन्हें क्या करना पड़ेगा, खोल के चीज़ें देनी पड़ेंगी। तो उसमें से अब आपको ये जो सिलेबस के अंदर computer दिया गया इसको तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। और जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया कि ये चार से पाँच मार्क्स जो आपके रहते हैं, ये चार से पाँच नंबर आपको मेरिट में अंदर भी कर सकते हैं, बाहर भी कर सकते हैं और किसी एक अच्छी पोस्ट तक भी लेके जा सकते हैं। इसलिए इस computer को ना छोड़ें। यहाँ से आज मैं स्टार्ट करूँगा आपका बेसिक computer से, बेसिक कॉन्सेप्ट जो भी computer के रहने वाले हैं, बहुत ईजीली हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं। सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, जो आपके एग्जाम से रिलेटेड होने वाला है। लेकिन आज सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर, अगर आपको अच्छा लगेगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा कि एटलीस्ट हमें ये पता चल पाएगा कि आप लोगों को ये चीज़ें पसंद आ रही हैं, नहीं पा रही हैं, सो that कि नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियोज़ होते हैं हम उसमें आगे आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आएँ। अदरवाइज़ फिर इसको यहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा। It will totally depends on your response, जैसा रिस्पॉन्स होगा उसी टाइप से इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ जैसे हम आज क्या करने वाले हैं। तो देखिए, पहले तो आज हम करेंगे यहाँ पे introductionof computer. मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा कि एक्चुअल में आपको करना क्या है, कहाँ से पढ़ना है। वैसे तो सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, लेकिन फिर भी अब आप जब किसी से पढ़ते हो तो फिर चीज़ें आपके लिए ईजी हो जाती हैं, अदरवाइज़ बुक्स में तो सारी चीज़ें गिवन हैं। बाकी हम यहाँ पे देखिए जो जनरेशन ऑफ computer हमारा रहने वाला क्लासिफिकेशन, ये अपना हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, मतलब जो दूसरा लेक्चर रहेगा वो ये वाला रहेगा। आज हम कौन-कौन से करने वाले हैं, introductionof computer करेंगे, इसका करेंगे हम ब्लॉक डायग्राम क्या होता है भाई computer का, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। हार्डवेयर हम यहाँ पे पढ़ लेंगे, सॉफ्टवेयर हम यहाँ पे पढ़ेंगे, इनपुट डिवाइस क्या होती है, मेमोरी स्टोरेज डिवाइस के बारे में आज हम नहीं पढ़ने वाले हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट हम पढ़ेंगे, आउटपुट हम पढ़ेंगे, यहाँ पे computer के पोर्ट्स हम नहीं पढ़ रहे हैं, थोड़ी बहुत हम सॉफ्टवेयर के बारे में जानेंगे यहाँ पे, और थोड़ी बहुत हम जानेंगे कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है अब आज जो है आपकी कवर होने वाली है। मैं आपसे वादा करता हूँ अगर आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे तो आपके लिए इस टाइप से नेक्स्ट जो भी लेक्चर रहेंगे बेहतर से बेहतर करने का प्रयास करेंगे। अब बात ये आती है भाई कि जो आयोग है उसने ये सारी चीज़ें क्यों कर दी हैं, आपके सिलेबस में computer क्यों डाल दिया है। तो जाहिर सी बात है यार, देखिए डिजिटलाइज का ज़माना हो गया है, है ना। अब डिजिटलाइज के ज़माने में आप लोग गवर्नमेंट जॉब करने जा रहे हैं, एज अ एम्प्लॉय आप होंगे गवर्नमेंट के, तो आपको एटलीस्ट computer के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, और computer के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, इसलिए computer अब सिलेबस में आयोग ने ये डाल दिया है। तो चलिए आज हम बात करेंगे यहाँ पे कंप्यूटर्स के बारे में भाई कि कंप्यूटर्स कहाँ से स्टार्ट होता है, क्या कंप्यूटर्स होता है, कौन-कौन से इसके पार्ट होते हैं, कैसे ये काम करता है। यकीन मानेंगे इससे बेहतर शायद आपको computer की क्लास uksssc से रिलेटेड नहीं मिल सकती है। तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं ये सारा इंग्लिश में होगा, लेकिन हिंदी मीडियम वाले, क्योंकि मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट्स यहाँ पे जितने भी हैं वो हिंदी मीडियम वाले हैं, तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें होंगी मैं आपको हिंदी में भी बताता चलूँगा, तो उसकी टेंशन मत लीजिएगा कि ये सारा इंग्लिश में, बस चीज़ों को समझते जाइए, क्योंकि computer आपको इंग्लिश हिंदी में, प्योर हिंदी में नहीं मिलेगा, वहाँ पे computer आपको इंग्लिश में भी मिलेगा, ठीक है। जो टर्म्स होती है ना, टेक्निकल टर्म्स, वो आपको इंग्लिश में मिलेगी। तो समझ लेते हैं कि computer क्या होता है। देखिए जो computer है ना, ये आया है भाई ग्रीक वर्ड से, ग्रीक वर्ड है, इस ग्रीक वर्ड से आपका जो है ये कंप्यूट शब्द आया है, ठीक है। कंप्यूट से बना हुआ है computer, और इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है गणना करना। अब ये गणना करने का मतलब क्या हो गया, गणना करने का मतलब सिंपल सा है, जैसे आप लोगों ने कभी देखा होगा आपके घरों में लोग सर्वे करने के लिए आते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं सर्वे करने आते हैं, या फिर कभी आ, वोटर आईडीज़ या वोटिंग के टाइम पे आते हैं पूछने के लिए भैया घर पे कितने बच्चे हैं, या फिर आ, कभी जनगणना जब हो, हो रही होती तो उस टाइम पे भी आते हैं, तो वो लेके जाते हैं कि भैया घर में बुजुर्ग लोग कितने हैं, बच्चे कितने हैं, है ना। तो इस टाइप वही होती है गणना करना। अब क्या होगा, ये जो ये गणना करने जाओगे तो यहाँ पे तो क्या आता है, ह्यूमन ह्यूमन एफर्ट है भैया। अब लोग जाते हैं उनकी गणना करने जाते हैं, लोग पूछ के आते हैं कि भैया कितने बच्चे हैं घर में, उनकी एज क्या है, बुजुर्ग कितने हैं, आपकी खुद की एज कितनी है, तो ये सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे लिखी जाती हैं। जब ये सारी चीज़ें लिखी जाती हैं तो देखो ह्यूमन एफर्ट भी उसमें होता है, ह्यूमन एफर्ट होता है, ह्यूमन एरर होती है, मतलब गलत होने के चांसेस भी होते हैं। बहुत बार लोग घरों में नहीं होते हैं, अपने लोग घरों से बाहर गए हुए होते हैं। हो सकता है कि जो चिल्ड्रन की एज है, ऐसा तो है नहीं कि आधार कार्ड देख के कोई चेक कर रहा है कि भैया हाँ कितनी एज है इसकी, ऐसा तो कुछ होता नहीं है। तो यहाँ पे उसके गलत होने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसी को बोला जाता है गणना करना। तो पहले computer जो थे वो जो computer वर्ड है वो आया है कंप्यूट से, जिसका मतलब होता है गणना करना। तो computer बेसिकली गणना करने के लिए ही होता था पहले। क्यों? क्योंकि देखिए पहले कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं होती थी। कौन सी चीज़ें? देखिए पहले ना कोई स्टोरेज होती थी computer में, नहीं बिल्कुल नहीं होती थी स्टोरेज। स्टोरेज का मतलब जैसे आप आज कोई भी मूवी आप डाउनलोड कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, कोई आप आ, कोई आप फ़ोटोज़ वगैरह होती हैं आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसे सेव कर सकते हैं। तो पहले कोई स्टोरेज वगैरह तो होता नहीं था भाई, कोई पहले एम पी थ्री कोई होती नहीं थी, कोई आपकी पहले वीडियो वगैरह चलती नहीं थी। तो ये सारी चीज़ें ना computer के अंदर पहले नहीं होती थी। तो computer पहले सिंपल काम होता था उसका गणना करने का, किसी चीज़ को कंप्यूट करने का। तो ये सारी चीज़ें चली। लेकिन हम दूसरी इसमें बात करते हैं, लेकिन computer के बारे में आपने सुना होगा computer इज अ मशीन. तो अब ये मशीन का मतलब क्या हो गया? देखिए मशीन का मतलब बहुत सिंपल सी कहानी हो जाती है। मशीन क्या होती है बेसिकली भैया, जो ह्यूमन का जो एफर्ट होता है वो उसको रिड्यूस कर दे। ह्यूमन एफर्ट मतलब जो आदमी का काम होता है उसको कम कर देना, आदमी के काम को रिड्यूस कर देना, उसको कम कर देना, उसी को बोल दिया मशीन। जितनी भी मशीनें होती हैं वो उसका काम क्या होता है भैया, जो ह्यूमन एफर्ट होता है मतलब जो आदमियों का जो काम होता है, मनुष्य का जो काम होता है उसको कम कर देना, उसी को मशीन बोला जाता है। अब मशीन में क्या हो गया, आपके जितनी भी चीज़ें आ गई, आपकी माना मैंने कह दिया वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन में आप क्या करते हैं भैया, आप कपड़े धुलते हो, तो कपड़े धुलने से क्या होता है, आपका वो ह्यूमन एफर्ट है उसको रिड्यूस कर रहा है। आपका जो भी, अ, मिक्सी हो जाती है या ग्राइंडिंग, जो भी आप ग्राइंड करते हो, पीसते हो किसी चीज़ों को, तो उससे क्या होता है आपका, अ, जो एफर्ट है वो कम हो जाता है। जो भी चीज़ें हैं जो आपका ह्यूमन के एफर्ट को रिड्यूस कर देती हैं उन सभी को क्या बोलते हैं, मशीन बोलते हैं। अब ये मशीन टर्म जब आपका जो ये computer है ना, तो ये क्या काम कर रहा है आपका, यही तो काम कर रहा है। एक क्या कर रहा है, ये ह्यूमन के एफर्ट को रिड्यूस कर देता है, करता ही है कि नहीं करता। आपको कुछ भी आपको इनपुट देते हो computer पे, आपको लेट सपोज 1000 मल्टीप्लाई समथिंग करना है तो वो आपको आउटपुट दे देता है, तो ह्यूमन एफर्ट को रिड्यूस तो कर रहा है वो। आपको ये जितनी भी चीज़ें हैं, अभी देखिए जो मैं आपको सिंपल गणना करने की आपको बात कर रहा हूँ कि इस टाइप से आप घरों में जाते हैं, फिर उसके बाद वहाँ पर लिख के आते हैं। अभी आप सिंपली क्या करते हैं, आपने कोई भी साइट खोली होगी, उस साइट में कुछ इस टाइप से पेजेस आपको दिखाई देते हैं। इस पेज में क्या होता है, आप अपना नाम लिखते हैं, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं, मतलब जो आपकी एज है, आपका मोबाइल नंबर लिखते हैं, और यहीं पर ये जो है चीज़ें फिनिश हो जाती हैं। यही सारा काम होता है। तो देखिए कितना काम computer ने अभी ईजी कर दिया है। ये भी तो एक गणना करने का काम है।
लेकिन जब ये क्या कर लेता है, ह्यूमन एफर्ट को रिड्यूस कर देता है, कम करेगा, करता ही जो है, इसीलिए उसको बोला जाता है कि भैया जो एक computer होता है वो एक मशीन होता है that can be instructed to carry out the sequence of arithmetic logical operation automatically computer programming. अब देखो यहाँ पे आपको समझना है कि इंस्ट्रक्टेड क्या हो गया। इंस्ट्रक्टर का मतलब ये समझिए आपका इंस्ट्रक्शन से मतलब होता है, इंस्ट्रक्शन से कि ये क्या करेगा, इंस्ट्रक्शन वगैरह देता है, इंस्ट्रक्शन को क्या करता है ये कैरी आउट करता है। इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है आपका अनुदेश। अब ये अनुदेश से क्या मतलब है भाई? अब अनुदेश का मतलब होता है कि जब आप किसी computer के ऊपर एक साथ कई काम करते हैं, एक साथ आप क्या करते हैं, कई काम करते हैं साइमल्टेनियसली, जब आप बहुत सारा काम करते हैं उसे बोला जाता है इंस्ट्रक्शन। जैसे भाई आप क्या कर रहे हो, एक टाइम पे वीडियो भी देख रहे हो, आपने एक टाइम पे कहीं आ, कोई डाउनलोड भी कर रहे हो किसी चीज़ को, ठीक है। अब एक साथ कई काम आप जो है computer के ऊपर कर सकते हैं, तो इसी को क्या बोल दिया, सीक्वेंशियल वाइज किसी चीज़ को काम करना। अब पहले तो ये सारी चीज़ें होती नहीं थी कि आप एक साथ वीडियो भी देख रहे हो, डाउनलोडिंग भी कर रहे हो, या फिर आपने कोई चीज़ एम पी थ्री भी आपने लगाया हुआ है, तो ये सारी चीज़ें एक साथ तो पहले होती नहीं थी। तो इसी को बोला जाता है इंस्ट्रक्शन, मतलब एक साथ कई काम करना, ठीक। दूसरी बात यहाँ पे क्या आती है, जब आप क्या हो जाता है, इन इंस्ट्रक्शनों का ग्रुपिंग हो जाती है, ठीक है। ग्रुप ऑफ जब इंस्ट्रक्शन आपके पास आ जाते हैं तो इसको क्या बोला जाता है, जब ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन हो जाते हैं इनको बोला जाता है आपका प्रोग्राम। इसको क्या बोल दिया हमने, इसको प्रोग्राम बोल दिया कि भैया जब जितने भी ये इंस्ट्रक्शन हैं इनका अगर ग्रुप हो गया तो इसको हमने बोल दिया प्रोग्राम। और जब इसी प्रोग्राम का कलेक्शन होता है, मतलब आप इस जब प्रोग्राम को एकत्रित कर देते हैं, मतलब मैं कह सकता हूँ कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम, तो ये जो कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम होता है इसी को बोला जाता है सॉफ्टवेयर। देखो ये चीज़ है जो आपको याद रखनी है। ये देख लिया, मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ, क्योंकि हमने कहा ना computer प्रोग्रामिंग, तो computer प्रोग्रामिंग समझ गए आप, computer प्रोग्रामिंग क्या होती है। जब आप एक साथ कि बहुत सारे काम को करते हैं और जो ये बहुत सारे काम होते हैं, जो ये बहुत सारे इंस्ट्रक्शन होते हैं, तो ये group of instruction, same type of group of instruction होना चाहिए। ये same type of group of instruction है या ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन है, इसको हमने कह दिया प्रोग्राम। और जब ये प्रोग्राम कलेक्ट होता है इसी को हम बोल देते हैं सॉफ्टवेयर, दैट्स इट. तो ये था ओवरऑल computer के बारे में। तो अब देखते हैं कि भाई computer में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। तो जैसे कि आपको यहाँ पे ये चीज़ें दिख रही हैं, एक computer का डायग्राम। तो यहाँ पे अभी आपको एक computer अपने सामने नज़र आ रहा है। मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे computer है भैया, computer ने सभी ने देखा होगा, सभी के घरों में होगा, नहीं होगा तो यार आप आज तो बाहर तो सभी ने देखा होगा computer. तो ये आपका मॉनिटर हो गया यहाँ पे, ये आपका क्या हो गया, ये आपका कीबोर्ड हो गया, ये आपका यहाँ पे मॉनिटर हो गया, ठीक। और ये, ये इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है सीपीयू।
इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पे क्या हो गया, देखिए इसको क्या है, ये आपका एक प्रिंटर हो गया जहाँ पे आप प्रिंट आउट निकालते हैं, और कुछ निकाला निकाला हो नहीं निकाला हो, लेकिन सभी ने अपने जो है एडमिट कार्ड तो ज़रूर निकाले होंगे, क्योंकि जितने भी लोग हैं भाई सभी एग्जाम को प्रिपेयर करने वाले हैं, एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो एडमिट कार्ड कभी ना कभी किसी ने कुछ ना कुछ कागज़ पत्र तो निकाले ही होंगे प्रिंटर से। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखिए कि जो ये computer है ना, ये काम कैसे करेगा, बेसिकली काम कैसे करेगा, इसमें क्या होता है देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक, एक देंगे आप इनपुट, इनपुट दिया आपने। अब ये इनपुट किससे दे रहे हो भैया, इनपुट देंगे आप कीबोर्ड से। अब जब ये कीबोर्ड से आपने इनपुट दिया तो ये बीच में हो गया आपका सीपीयू। सीपीयू क्या होता है, इसको ब्रेन ऑफ computer भी बोला जाता है। अब क्यों बोला जाता होगा इसे ब्रेन ऑफ computer, इसे भी समझ लेते हैं। और फाइनली आपका क्या होगा, एक आउटपुट होगा। तो इस टाइप से computer की ना एक प्रोसेस होती है कि आप कोई इनपुट देंगे, सीपीयू में वो इनपुट जाएगा और आउटपुट आपका डिस्प्ले में दिख जाएगा। अब कैसे, जैसे भैया आपने क्या किया, ये आपका पास कीबोर्ड है, कीबोर्ड से आपने कहा भैया आपको वन प्लस टू की जो कैलकुलेशन नहीं आती है, आपने कहा ठीक है भैया computer साहब मुझे बताओ वन प्लस टू कितना होता है, आपने इनपुट दिया, दे दिया। अब ये वन प्लस टू जो इनपुट है ये चला जाएगा आपके सीपीयू के पास। सीपीयू के पास गया, जो ये दिख रहा है सीपीयू, इसी के अंदर सब कुछ होता है। ब्रेन ऑफ computer क्यों बोला जाता है इसे, इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, कुछ प्रोसेस होती है सीपीयू के अंदर। अब जब ये सीपीयू के अंदर कुछ प्रोसेस होगी, ये यहाँ पे देगा, सीपीयू प्रोसेस करेगा। क्या होता है सीपीयू की full form, central processing unit. इसे भी मैं आगे करवाऊंगा, तो इसके लिए टेंशन मत लेना, धीरे धीरे चीज़ें करवाता रहूँगा। अभी बस मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ कि computer काम कैसे करता है। तो सीपीयू में जाएगी इन्फॉर्मेशन और फाइनली जो ये इन्फॉर्मेशन है भाई वो आउटपुट आपको दिख जाएगा। ठीक, one plus two C P U calculate करके देगा। यहाँ पे सीपीयू ने बोल दिया हाँ ओके ठीक है, यहाँ पे थ्री हो जाएगा और आउटपुट में आपको यहाँ पे जो है स्क्रीन पर, किसकी, computer की स्क्रीन पर आपको क्या नजर आ जाएगा, थ्री नजर आ जाएगा। हो गया इतना काम। तो इस टाइप से computer काम करता है, इतनी बात। अब जो ये सीपीयू होता है भाई, इसके भी होते हैं दो तीन टाइप। टाइम मतलब अब ये तो सीपीयू तो मैंने एक पूरा ही डिब्बा है ना, ये इस पूरे डिब्बे को मैंने सीपीयू नाम दे दिया, लेकिन इस सीपीयू के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। क्योंकि अब देखो, एक तो वन प्लस टू आप करोगे नहीं, आप कभी आ, कुछ चीज़ें स्टोर भी करते हो, जैसे कुछ चीज़ें डाउनलोड भी आप करते हो, कुछ चीज़ों को आप क्या करते हो, मैनेज भी करवाते हो, तो उन चीज़ों को काम कौन करेगा, सीपीयू। तो एक कंप्लीट ये मैंने नाम कह दिया भाई ये सीपीयू है। इस सीपीयू के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे इस सीपीयू के अंदर एएलयू होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट हम जिसे का नाम देते हैं, इसकी फुल फॉर्म मैं आपको करवाऊंगा, इसके लिए भी परेशान मत होइएगा। एक होता है सेंट्रल यूनिट, एक होता है आपका जिसे बोला जाता है मेमोरी, जिसे हम नाम दे सकते हैं मेमोरी। ठीक, अब देखो मेमोरी को मेमोरी ही बोलते हैं हिंदी में, एएलयू को एएलयू बोला जाता है, arithmetic logic unit, CU control unit, इसे सीयू ही बोला जाता है, कंट्रोल यूनिट को कंट्रोल यूनिट ही हिंदी में बोला जाता है। तो ये सारी चीज़ें हिंदी में ही आपको मिलने वाली है। तो सीपीयू क्या काम करेगा, इन सभी चीज़ों में पहुंचाएगा। अगर देखिए, अगर आपको वन प्लस टू वाला कोई फंक्शन करवाना है तो ये जाता है एएलयू के पास। कहाँ पे होता है भैया, सीपीयू के अंदर ही बात हो रही है, मैंने अभी आपको बताया कि सीपीयू के अंदर ये सारी चीज़ें हैं।
अगर आपको कोई चीज़ डाउनलोड करनी है, डाउनलोड मतलब अब आपने कोई मूवी डाउनलोड की है, अब आपने फोटो कोई डाउनलोड कर रही है, तो फिर कहाँ जाएगा वो? वो चले जाएगा भाई मेमोरी के पास। क्यों? क्योंकि भाई मेमोरी को उसे स्टोर करना है, अब उसे परफॉर्म नहीं करना है कोई फंक्शन। अब आपको मूवी को कहीं दिखाना नहीं है, डिस्प्ले नहीं करवाना है, मूवी को तो स्टोर करना है, तो यहाँ पे मेमोरी के पास वो चीज़ चली जाएगी। और जो ये कंट्रोल यूनिट होती है ये क्या काम करेगा, इन दोनों को कंट्रोल करने का काम करेगा, दैट्स इट. और यही होता है एक computer का आपके पास फंक्शन कैसे करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अभी हमने क्या सीखा है कि भाई computer क्या होता है, और दूसरा हमने क्या सीख लिया कि computer वर्क कैसे करता है, प्रोसेस कैसा होता है किसी computer के अंदर। तो दो चीज़ें हमने सीख ली। अब जो यही चीज़ है ना, ये वाली जो चीज़ मैंने अभी आपको बताई, अब इसको एक ब्लॉक डायग्राम के तरीके से समझते हैं। तो यहाँ पे ये आपके पास ब्लॉक डायग्राम है, कंपोनेंट्स ऑफ computer यहाँ पे लिखा है, इसको प्रोसेस कर दो। वैसे कंपोनेंट भी यही होते हैं, इनपुट, आउटपुट और जो आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है। तो ये अब आपके पास क्या है, एक आपको यहाँ पे दिख रहा है एक ब्लॉक डायग्राम जो मैंने अभी आपको बताया। तो ये वाली जो पूरा टर्म्स हम इसे कह दूं, इसे जो ये पूरा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा का पूरा क्या है, ये पूरा का पूरा एक आपका क्या है, सीपीयू ही है। इस सीपीयू के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें डाल दी गई हैं, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, इनपुट देखिए, ये इनपुट है, यहाँ से इनपुट दिया। मैंने कहा था जस्ट अभी आपको कि भैया आप वन प्लस टू करेंगे तो इनपुट किससे दिया आपने, कीबोर्ड से दिया, कीबोर्ड पे टाइप किया होगा वन प्लस टू। अब ये जो वन प्लस टू आपने टाइप किया है ये जाएगा आपके पास ए एल यू में, यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अब ये बोलेंगे बहुत सारे कि भैया कंट्रोल यूनिट का काम क्या है। देखिए ये कंट्रोल यूनिट का काम क्या है, ये इनके बीच में कोऑर्डिनेशन करेगा। किसके बीच में, इसके बीच में, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट के बीच में और मेमोरी के बीच में। इनका काम क्या है बेसिकली कि ये बताएगा, अगर कंट्रोल यूनिट के पास आएगा, यहाँ पे डेटा आया, कंट्रोल यूनिट क्या काम कर रही है, ये इस चीज़ को कंट्रोल कर रही है डेटा को। ये बोलेगा कि भैया वन प्लस टू है, ओके, तो इस वन प्लस टू को ए एल यू के पास भेज दो। ये ए एल यू बताएगा भैया कि वन प्लस टू का जो आंसर्स आता है वो कितना आता है। अगर आपने यहाँ पे वन प्लस टू नहीं किया है, आपने कोई क्या किया है, कीबोर्ड मान लो या माउस से आपने कोई मूवी डाउनलोड कर रहे हो या फिर कोई फोटो आपने क्या करी स्टोर किया, या फिर आपने कोई म्यूजिक अगर आपने स्टोर किया है मेमोरी में, तो फिर अगेन क्या चला जाएगा, ये अब ए एल यू के पास नहीं जाएगा, ये जाएगा मेमोरी के पास कि भैया मेमोरी का काम है, मेमोरी यूनिट कि भैया इसे सेव कर दो। रैम रोम का नाम आपने सुना होगा, तो वो इसी के ही पार्ट होते हैं, ठीक। तो मेमोरी का मतलब समझ में समझ में आया, ए एल यू का मतलब समझ में आया। और कंट्रोल यूनिट का काम क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये इन दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन का काम करता है, मतलब कंट्रोलिंग का बेसिकली ये काम करेगा कि कब ए एल यू को जाना है, कब मेमोरी यूनिट को जाना है, कब ऑन रखना है, कब ऑफ रखना है, ये सारा चीज़ें क्या काम करेगा, ये कंट्रोल यूनिट का ये कार्य होता है। इतनी चीज़ क्लियर। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई वन प्लस टू अभी आपने क्या है, तो यहाँ पे आउटपुट में आपके क्या दिखेगा, वन प्लस टू थ्री आपको नजर आ जाएगा। जो भी आपका computer होता है, computer की स्क्रीन पे आपको थ्री नजर आ जाएगा। और जो आउटपुट यूनिट होती है, आपको पता है ये मॉनिटर है, तो मॉनिटर मेरी आउटपुट हो गई। यहाँ पे आपको प्रिंटर भी नजर आ रहा है, ये भी आउटपुट यूनिट है। कैसे, भाई computer में आपने मेम-, आ, सभी ने अपना, आ, एडमिट कार्ड तो सभी ने निकाला होगा, तो आप यहाँ से क्या करते हैं, इनपुट दिया आपने, इनपुट दिया, इनपुट मतलब इन द सेंस कोई कमांड दी, प्रिंटर से, अ, सॉरी, अ, कीबोर्ड से आप कमांड देंगे, कीबोर्ड से आपने कमांड दी या फिर माउस से जो भी आपने कमांड दी, ये चले जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के पास, ये दिखाएगा कि भैया हाँ ठीक है, सॉफ्टवेयर वगैरह पे जाएगा और फाइनली आपको यहाँ पे प्रिंटर पे आपका जो भी एडमिट कार्ड है वो बाहर आ जाता है। तो आउटपुट डिवाइस है कि नहीं है? तो इतनी चीज़ क्लियर है सभी को कि भाई computer जो है प्रोसेस कैसे करता है। तो हमने ये सीख लिया है कि computer जो है प्रोसेसिंग की कैसे प्रोसेस होता है computer में। अब देखिए पूरा जो भी computer आपके पास है ना वो इसी के ऊपर डिपेंड करता है, सब कुछ इसी के ऊपर चलता है। वो कैसे चलता है ये भी मैं चीज़ें आपको बता देता हूँ। देखिए अब यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, देखो आपने कई बार अक्सर सुना होगा, भैया ये बताइए कि इनपुट डिवाइस कौन सी है, आउटपुट डिवाइस कौन सी है। अब जो भी आपके पास कोई क्वेश्चन दे देगा कि बताइए, जैस-, जैसे मैंने आपको कह दिया भैया कीबोर्ड, कि कीबोर्ड बताओ भाई कि कीबोर्ड आपके पास क्या है, एक इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो कीबोर्ड तो सभी को मालूम होगा, लेकिन कुछ आपके पास कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो इस टाइप की ये चीज़ें होती हैं, इतनी चीज़ें क्लियर है। अब जो इसके अंदर होता है ना सीपीयू के अंदर, इसमें आ जाती है आपकी सॉफ्टवेयर वाली चीज़ें कि सॉफ्टवेयर क्या होता है भाई, ठीक। तो यहाँ पे आपके सॉफ्टवेयर वाली चीज़ भी आ जाएगी कि अब क्वेश्चन बनता है ना सॉफ्टवेयर से भी कि भैया कौन सी चीज़ सॉफ्टवेयर है कौन सी नहीं है, तो यहाँ से भी आपके पास क्वेश्चन बनता है। अब यहाँ पे एएलयू से भी क्वेश्चन बनेगा और मेमोरी से भी क्वेश्चन बनेगा। मेमोरी में भी आपने पढ़ा होगा, रैम के बारे में आपने पढ़ा है, रोम के बारे में आपने पढ़ा है। ये रोम में भी आपके क्या होते हैं, ई रोम, प्रोम, ठीक है, इनके बारे में अभी हम नहीं जाएंगे, बस आपको एक जस्ट आइडिया दे रहा हूँ कि आपको एटलीस्ट ये पता चलेगा कि भाई मुझे पढ़ना क्या है, कि चीज़ें computer के अंदर आखिर होती कैसे हैं, कहाँ से ये चीज़ें हम पढ़ते हैं। और फाइनली ये रहा आपका कि कैसे भाई computer के बारे में हमें चीज़ें पढ़नी है। विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है वो भी आप इसी के अंदर पढ़ेंगे। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको पहले समझनी थी, इनपुट क्या होता है, आउटपुट क्या होता है और आपका जो है सीपीयू के अंदर कौन से फंक्शन होते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें इसके अंदर होती हैं। तो इतनी बात अगर क्लियर है सभी को तो यहीं से ही वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए आने वाले टाइम पे हमारे पास अभी केवल कुछ ही वीडियोस को अभी तक हमने अपलोड किया। आप लोगों ने काफ़ी सपोर्ट दिया है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर ऐसा कंटेंट, खास करके, अ, फॉरेस्टर के लिए भी जो उसमें कंटेंट डाला गया है कि सर ऐसा कंटेंट जो है नहीं डाला गया कहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं। तो आपको जीएस का भी ऐसे ही आने वाले टाइम पे अच्छा अच्छा कंटेंट मिलेगा, इसलिए चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई जो लोग नए हैं। मैं आपसे बस यही एक रिक्वेस्ट करता हूँ, और जिन लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत होती है उन लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब हम बात करते हैं, चलिए हम आगे अब बात करेंगे किसी और चीज़ों के बारे में। अब हम ये जानते हैं कि इनपुट डिवाइस क्या होती है और आउटपुट डिवाइसें क्या होती हैं, ठीक है। इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में जानते हैं पहले कि इनपुट क्या हो गया और आउटपुट क्या हो गया। फिर बीच वालों के बारे में मैंने आपको बता दिया ना, देखिए इसके बारे में और भी जान लीजिए। जितनी भी आपको इनपुट और आउटपुट डिवाइसें होती है ना, ये वाली, ये आ जाती है आपकी हार्डवेयर के अंदर। जितनी भी आउटपुट इनपुट डिवाइस हैं ये हार्डवेयर के अंदर आ जाती हैं। और सॉफ्टवेयर, दो चीज़ों के बारे में आप पढ़ेंगे computer के। मेनली हम जब दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक हार्डवेयर एक सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर मीन्स जिन्हें आप छू सकते हैं, हार्डवेयर को छू सकते हैं, सॉफ्टवेयर को छू नहीं सकते हैं। इतनी चीज़ क्लियर है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इनपुट और आउटपुट डिवाइस को पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये आपके पास कुछ इनपुट और आउटपुट डिवाइस यहाँ पे दी गई हैं। यहाँ से आपके पास क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इंपॉर्टेंट आप लगा लीजिए, या फिर आप इन्हें कहीं डाउन, सॉरी, आप इन्हें क्या कर सकते हैं, कहीं नोट डाउन आप इसी कर सकते हैं। मैंने सारा कलेक्शन आपको इसी पीपीटी के अंदर दे दिया, सो that कि आपको इधर उधर भटकने की जरूरत ना पड़े, या फिर आप बुक भी पढ़े तो आपको ईजिली चीज़ें हर एक समझ में आ जाए। तो यहाँ पे देखो इनपुट डिवाइस देखो, अब कुछ चीज़ें हैं जो आपने नॉर्मली सभी को आती होंगी, जैसे भाई कीबोर्ड क्या होता है, कीबोर्ड सभी को पता होगा कीबोर्ड क्या होता है। कीबोर्ड देखा है अभी जस्ट मैंने इससे पहले वाले चीज़ में मैंने आपको बताया था कीबोर्ड क्या होता है। तो ये जो भी चीज़ें हैं आपकी, ये वाली चीज़ दिख रही है, ये वाली चीज़, तो ये आपका कीबोर्ड हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें कि भाई लाइट पेन क्या होता है। ये सारी इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस समझते हैं ना आप सभी लोग। इनपुट डिवाइस मतलब जिससे आप computer को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। इस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ से इस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ इनपुट डिवाइस की, कि आप इनपुट दे रहे हैं computer को, किसको जाएगा वो, सीपीयू को जा रहा है। सीपीयू बोले तो इन सभी को जा रहा है, ये कंट्रोल यूनिट, एएलयू को और मेमोरी यूनिट को, ठीक है। और आउटपुट में क्या आएगा भैया, जो भी रिजल्ट आता है वो आउटपुट में आता है। तो यहाँ पे मैं इनपुट की बात कर रहा हूँ, तो लाइट पेन, लाइट पेन भी आपका क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। अब लाइट पेन होता क्या है भाई, देखो लाइट पेन कोई कुछ ऐसी चीज़ नहीं है। लाइट पेन मतलब सिंपल से जैसे पेन होती है ना, पेन जैसे होती है पेन, पेन सेम पेन जैसे ही लाइट पेन होता है, बस केवल इसमें क्या होता है एक डिटेक्टर टाइप की होता है, जैसे सिंपल से पेन होते हैं वैसे ही होते हैं। लेकिन अभी आप जैसे माउस से करते हैं ना, जब पेन को किसी स्क्रीन पे डालोगे तो उसमें क्या होता है कि कुछ इस टाइप से लाइट्स वगैरह होती हैं, वो उसमें सेंसर लगे होते हैं, उस चीज़ को डिटेक्ट कर लेता है कोई भी चीज़। तो आप ऊपर से ये ड्राइंग व्राइंग कर सकते हैं या फिर एज अ माउस उस पेन को यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपका लाइट पेन होता है। दूसरा देखिए, तीसरा हम बात करेंगे यहाँ पे जॉयस्टिक के बारे में कि भाई जॉयस्टिक क्या होता है। तो देखो जैसे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है आपको ये वाला, देखो ये पेन है लेकिन ये एक्चुअल में लाइट पेन नहीं है, तो इसी टाइप से ही वो पेन होता है, ठीक। अभी बात बताऊंगा मैं इसको ये कौन सी चीज़ है। तो इस टाइप से वो लाइट पेन होता है। जॉयस्टिक की बात मैंने यहाँ पे की थी, तो जॉयस्टिक ये कुछ आपका जॉयस्टिक होता है। जॉयस्टिक का काम क्या है, कभी गेम्स वगैरह अगर आपने बचपन में खेले होंगे, किसी ने किसी के पास अगर, अ, computer रहा होगा ना, computer बचपन में computer में काउंटर स्ट्राइक, अ, खेला होगा अगर किसी ने, शायद उसमें जॉयस्टिक होता था, और जॉयस्टिक क्या करते थे, आप इनपुट देते थे, यानी आप देखिए यहाँ से इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते थे, इस चीज़ को आगे पीछे करके, या लेफ्ट लेके जाओ, राइट लेके जाओ, है ना, आगे इसको आगे की तरफ लेके जाओ, इसको बैक साइड लेके जाओ, तो इस टाइप से आप क्या कर सकते हो, ओवरऑल उस चीज़ को कंट्रोल कर सकते थे computer के अंदर कोई भी चीज़ है।
तो ये एक इनपुट डिवाइस है, बिल्कुल इनपुट डिवाइस है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, यहाँ से किसी चीज़ को आप प्रोवाइड करवा रहे हो, डेटा दे रहे हो, डेटा मतलब इंस्ट्रक्शन आप प्रोवाइड करा रहे हो कि भैया राइट चले जाओ, लेफ्ट चले जाओ, आगे जाओ, बैक साइड आओ। इतनी चीज़ क्लियर है सभी को। तीसरी हम बात करेंगे यहाँ पे इस मैग्नेटिक बॉल की। तो ये मैग्नेटिक बॉल बेसिकली क्या होता है, जैसे आप सिंपल हम माउस यूज़ करते हैं ना, ये अपना जैसे लेट सपोज अपने पास ये माउस है कोई, तो हम माउस यूज़ करते हैं, तो माउस को आपको घुमाना पड़ता है, कभी उसको लेफ्ट लेके आओ, राइट लेके आओ, तभी उसका जो कर्सर है ना, अभी जैसे मेरे यहाँ पे ये कर्सर घूम रहा है यहाँ पे, तो तब ये कर्सर घूमता है क्योंकि मुझे माउस को इधर उधर हिलाना पड़ेगा, ठीक। लेकिन इस वाले केस में क्या होता है, मैग्नेटिक बॉल ये एक कुछ इस टाइप से यहाँ पे बॉल लगी हुई होती है, ये जैसे नोट पैड होते हैं या फिर कंप्यूटर्स में भी यूज़ करते हैं जो स्क्रीन टच वाले होते हैं, तो उसमें इस टाइप के सिंपल से इसको ना एक जगह फिक्स कर दिया जाता है, बस इसको बॉल को घुमाते जाओ, यहाँ पे एक बॉल लगी हुई होती है और आपका जो कर्सर होता है वो इधर उधर घूमता रहता है। तो मतलब आपको लाइक जैसे एक माउस होता है, माउस की तरह आपको ऐसा घुमाना नहीं पड़ता है। तो ये एक मैग्नेटिक बॉल होता है। तो मतलब जैसे एक माउस होता है और माउस आपका इनपुट डिवाइस है, तो मैग्नेटिक बॉल भी आपकी क्या होनी चाहिए, इनपुट डिवाइस होनी चाहिए। यहाँ पे देखिए ये OCR दिख रहा है, यहाँ पे ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। तो ये वाली जो चीज़ दिख रही है आपको, ये ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर है। इट मीन्स जो भी चीज़ें लिखी हुई होती हैं ये इसको यहाँ पे पिक करता है। देखो जैसे यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं और ये जो रीडर है इसको रीड कर रहा है, मतलब जो चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है यहाँ पे इसमें शो कर रहा है इस वाले पार्ट में। तो ये भी आपका इनपुट डिवाइस है। तो देखो जहाँ पे रीडर आपको कभी दिखेगा ना, तो रीडर का मतलब किसी चीज़ को रीड कर रहा है तो वो रीडर हो गया, दैट्स इट. इससे ज़्यादा क्या करना है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पे फ्लॉपी डिस्क की। फ्लॉपी डिस्क के बारे में आपने काफ़ी सुना होगा, शायद किसी को बहुतों को पता भी होगा। और एक हो गया मैग्नेटिक डिस्क। अब ये फ्लॉपी डिस्क और मैग्नेटिक डिस्क क्या होते हैं भाई, तो देखो ये है आपकी फ्लॉपी डिस्क और ये है आपकी मैग्नेटिक डिस्क। ये आपकी फ्लॉपी है, पुराने ज़माने में चलती थी, और ये आपकी है मैग्नेटिक डिस्क। तो ये मैग्नेटिक डिस्क है, ये फ्लॉपी डिस्क है। अभी दोनों में डिफरेंस क्या है। स्टोरेज डिवाइस का नाम आपने सुना होगा, है ना। स्टोरेज डिवाइस मतलब जिसमें आप डेटा को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। अब जो स्टोरेज डिवाइस होती है, मैं यहाँ पे लिख दूँ स्टोरेज डिवाइस SD। देखो हिंदी मीडियम वाले कंफ्यूज मत होना, स्टोरेज डिवाइस मतलब जिसमें आप किसी चीज़ को स्टोर करते हो। जैसे पेन ड्राइव होती थी, मेमोरी कार्ड होते थे पहले, है ना, अभी भी चलो मेमोरी कार्ड अभी भी हैं, लेकिन पहले हम ज़्यादा यूज़ करते थे। लेकिन ऐसे ही स्टोरेज डिवाइस जो होती है ये पुराने ज़माने में ये चलती थी। कौन सी? अब ये होती है आपकी तीन टाइप में। देखो समझना आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चीज़ सीखने को मिलेंगी। हार्ड डिस्क होता है भाई स्टोरेज डिवाइस में, क्या हो गया, एक हार्ड डिस्क आता है, हार्ड डिस्क का नाम आपने सुना होगा। एक होता है जिप डिस्क, इस जिप डिस्क के बारे में आपने सुना होगा, लेकिन जिप डिस्क अभी निकल गया ये भी अभी। और एक आपने फ्लॉपी, शायद फ्लॉपी के बारे में बहुतों ने सुना होगा, फ्लॉपी डिस्क। अब ये फ्लॉपी डिस्क ये सारे के सारे क्या है, स्टोरिंग डिवाइस है, इसमें डेटा स्टोर होता है। जैसे मेमोरी कार्ड होता है तो वैसे इनमें भी डेटा स्टोर होता है। देखिए हार्ड डिस्क तो सभी को पता है, हार्ड डिस्क तो सभी के कंप्यूटर्स में होती है, हार्ड डिस्क अभी भी चलता है। फ्लॉपी डिस्क ये एक बहुत पुराना है, बहुत पुराना इन द सेंस ये आप मान के चलिए नाइन्टीज़ ट्वेंटी से लेकर, नहीं ट्वेंटीज़ तो बहुत ज़्यादा हो गया, नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास हम इसे यूज़ करते थे फ्लॉपी डिस्क को। और उस समय मज़े की बात बताऊँ मैं आपको कि इसमें एक आपका हार्डली यहाँ पे 1.4 MB की कोई भी डेटा होता था ना, उसे स्टोर करता था ये। 1.4 MB डेटा आप समझ जाइए 1.4 MB डेटा कितना होता है। आजकल एक आप फोटो भी खींचते तो वो भी पाँच से छः एम बी के बीच में आती है। अच्छा खासा फ़ोन है तो और ज़्यादा ऊपर चला जाता है एम बी से ऊपर, है ना, फाइव टू सिक्स एम बी की मैं बात कर रहा हूँ। अब देखो कहाँ 1.4 कहाँ 5.6, तो उस टाइम पे इसे भी यूज़ करते थे, जैसे डिजिटल कैमरा हो गया तो उन वहाँ पे हम इस फ्लॉपी डिस्क को यूज़ करते थे स्टोरिंग डिवाइस के लिए, जैसे कार्ड मेमोरी कार्ड होता है वैसे फ्लॉपी डिस्क हुआ करता था, तो इस टाइप से हम इसे यूज़ करते थे। लेकिन अब देखो धीरे धीरे भैया जैसे मॉडर्न ज़माना आ गया, डिजिटलाइज का ज़माना होने लग गया, धीरे धीरे चीज़ें चेंजेस आने लगी, तो फ्लॉपी डिस्क भी अपना यहाँ से निकल गई। लेकिन आप मानिए, सोचिए one point four M four M B कितना होता है। ऐसे ही जिप डिस्क है, लेकिन जिप डिस्क का धीरे धीरे हमने यूज़ किया, ये नाइन्टीज़ की वाली बात है और नाइनटीन नाइनटीन एट तक भी मान के चल सकते हैं आप इसे। तो इसमें 100 से लेकर और 700 हंड्रेड एम बी तक का डेटा इसमें स्टोर होता था, और 100 से 700 एम बी कुछ भी नहीं होता। अगर आप एक मूवी भी डाउनलोड करते हैं तो वो मूवी भी अब डिपेंड करता है आप कौन से उसमें डाउनलोड करते हैं, लेकिन हाँ नॉर्मली मान के चलिए 300 से लेकर 700 तक भी ये इसका एम बी में ये स्टोर होता है। तो जिप डिस्क पहले ये हुआ करती, तो जिप डिस्क भी अब आपको नहीं देखने को मिलेंगे, बहुत पुराना हो गया। लेकिन हार्ड डिस्क सभी ने देखी होगी। हार्ड डिस्क अभी तो जीबी में चल रही है, फाइव हंड्रेड जी बी उससे ऊपर भी हार्ड डिस्क आ रही है। और इससे भी जो लेटेस्ट वर्जन जो चल रहा है उसका नाम होता है S S D, solid state device, इसको नाम ये दिया जाता है। तो ये हार्ड डिस्क से भी ज़्यादा आपका क्या है, बेहतर है, हार्ड डिस्क से बेहतर है एस एस डी, फास्ट है, काफ़ी फास्ट है। तो जहाँ पे अब आप computer लेने जाएंगे ना, तो computer में अगर बोलेंगे भैया कौन सी इसके अंदर कौन सी है, क्या है स्टोरेज, वो बोलेंगे एस एस डी है। तो S S D hard disk से आपका ज़्यादा फास्ट होती है, लेकिन साइमल्टेनियसली ये काफ़ी आपको महंगा भी पड़ेगा, एक्सपेंसिव ज़्यादा होगा। तो ये है ओवरऑल इन चीज़ों के बारे में, तो इन चीज़ों को ध्यान दीजिएगा। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं भैया, ये सारी चीज़ें आपकी क्या होती हैं, ये इनपुट डिवाइस होती हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इनपुट डिवाइस है, स्टोरेज जैसे मेमोरी कार्ड होता है तो मेमोरी कार्ड को डालते हो किसी भी फ़ोन में या फिर कार्ड रीडर के थ्रू किसी computer वगैरह में, तो उसी टाइप से ये चीज़ें भी हुआ करती थी। अब देखो ना, हार्ड डिस्क सभी ने सोचा है एक computer से निकाल के दूसरे computer में डाल सकते हैं डेटा, डेटा को, तो इसी टाइप से। तो इसको याद रखना है, मेरा मतलब है आप सभी को चीज़ें दिमाग में डालनी ताकि आपको रटना ना पड़े, हर चीज़ आपके दिमाग में आ जाएगी। बस वीडियो देखिए, दो चार बार देख लेंगे तो हमेशा के लिए चीज़ें याद हो जाएंगी, या फिर इसको पढ़ने के बाद अगर आपने कोई बुक देख ली तो बुक से आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी। तो इतनी चीज़ें क्लियर हुई होंगी सभी को। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि भैया अब ठीक है, मैग्नेट डिस्क आप समझ गए, बार कोड रीडर क्या होता है। अब ये बार कोड रीडर सभी ने देखा होगा, सामान वगैरह परचेज किया होगा, किसी आप स्टोर में गए होंगे तो वहाँ पे सिंपली अब क्या होता है, इस टाइप से उनके हाथों में कुछ चीज़ें होती हैं। ये क्या करेगा, उस कोड को रीड करता है, जो भी उसमें प्राइस लिखा हुआ होता है। तो ये क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, क्योंकि भैया ये इसको इनपुट ले रहा है, ये दे रहा है उससे, है ना, इसको डिडक्ट करेगा बेसिकली। तो ये एक क्या हो गया, इनपुट डिवाइस हो गया।
स्मार्ट कार्ड रीडर, अब ये स्मार्ट कार्ड रीडर क्या हो गया, देखिए स्मार्ट कार्ड रीडर है ये वाला। इसमें क्या करते हैं आप कोई चीज़ को इंसर्ट करते हैं, let suppose memory card insert कर दिया और इसको लगा दिया आपने अपने कंप्यूटर्स पे या कहीं भी आपने लगा दिया, फ़ोन पे भी इवन ये लग जाता है स्मार्ट कार्ड, तो ये भी एक इनपुट डिवाइस है। ये बायोमेट्रिक सेंसर, ये बायोमेट्रिक सेंसर सभी ने सुना होगा। चलिए अब गवर्नमेंट जॉब में जाएंगे तो ज़रूर आप जो है यहाँ पे बायोमेट्रिक आपको लगाना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो लोग प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं उन्हें भी बायोमेट्रिक्स लगाना पड़ता होगा। तो बायोमेट्रिक सेंसर में क्या होता है, देखिए आप क्या करते हैं वहाँ पे फिंगर्स वगैरह से आप क्या करते हैं वहाँ पे सेंस, वहाँ पे थंब लगे लगाते हैं या फिर कोई और भी जो भी आपकी, आ, आपकी जो फिंगर्स होती है वहाँ पे टच करवाते हैं, तो it means वो भी क्या है आपकी एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे टच स्क्रीन के बारे में कि भैया टच स्क्रीन क्या होता है। अब टच स्क्रीन तो समझ वैसे आ रहा है, टच स्क्रीन का मतलब भैया आप किसी चीज़ को टच कर रहे हैं तो जब टच होता है तो वो इनपुट आप बेसिकली वहाँ पे दे रहे हो। अब ये है एक पंच कार्ड रीडर। अब ये पंच कार्ड रीडर क्या है, पंच कार्ड रीडर के बारे में कभी किसी ने सुना है? पंच कार्ड रीडर क्या होता है? देखिए वैसे तो ये इनपुट डिवाइस इसे नहीं माना जाता है, ये है पंच कार्ड रीडर, आप ये एक पंच कार्ड रीडर है, वैसे इसे इनपुट डिवाइस नहीं माना जाता है, लेकिन इसमें होता क्या है, डेटा को पंच करके डाला जाता है। पुराने ज़माने में चलता था, अब ये नहीं चलता है। और फिर computer को क्या करना होता है, उसे सेंड करना होता है, तो इतने काम की चीज़ नहीं है ये, पुराने ज़माने में चलता था। आप लोग बस क्या रखते याद रख सकते हैं। कभी आ गया कि भैया पंच कार्ड बताइए कैसी डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, इस टाइप से, तो आप यहाँ से इस चीज़ को ईजिली याद रख सकते हैं। पंच से आप याद रख सकते हैं, जैसे पंच मारते हैं ना, सुना है कि भैया इसमें पंच मार दो यार, तो पंच मार रहे हो it means आप किसी चीज़ को इनपुट दे रहे हो, तो इस चीज़ से भी आप इसको आराम से याद रख सकते हैं। अब दूसरी बात करते हैं हम यहाँ पे स्टाइलस और टैबलेट की। अब ये स्टाइलस हो गया या टैबलेट हो गया, देखो ये है स्टाइलस। आजकल जो भी ऑनलाइन पढ़ाते हैं ना वो इसी स्टाइलस का यूज़ करते हैं, पेन का यूज़ करते हैं, इवन मैं भी अभी इसी का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं ना, टैबलेट के ऊपर लिखना और इस टाइप से computer में कनेक्ट कर देना, तो ये सारी के सारे आपके क्या हैं, इनपुट डिवाइस है। टैबलेट सभी को मालूम होगा। अब एक ये पुक और माइक्रोफोन, माइक्रोफोन सभी को पता है, बोलने का काम आता है भाई, आप बोल रहे हो और वो आपकी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, तो वो माइक्रोफोन का काम हो गया। तो ऑब्वियसली आप क्या कर रहे हो, इनपुट डिवाइस है ये एक। पुक क्या होता है ये पुक, अब देखिए ये एक computer की इनपुट डिवाइस होती है, ये एक ग्लास और मैग्नीफाइड ग्लासेस टाइप का ये बना हुआ होता है, ठीक है। यही चीज़ है ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये वाली चीज़ है ये, ठीक है। ये आपको यहाँ पे नज़र आ रही है ये वाली चीज़, ये है आपका बेसिकली ये प्यूक। तो यहाँ पे इसका काम क्या होता है, जैसे जो लोग कैड वगैरह या फिर ग्राफिक डिज़ाइन में बेसिकली ये काम करते हैं, तो इससे जैसे ये कार्ड रीडर होता है ना, ये इस टाइप से रीड करवाने के लिए इसी टाइप से ये भी काम करता है, तो ये ड्राइंग वगैरह में ये काम आता है, तो इस चीज़ को भी आप यहाँ पे याद रख सकते हैं। डिजिटल कैमरा पूरी दुनिया को पता होगा भाई डिजिटल कैमरा क्या होता है।
आप फोटो कैप्चर करते हैं तो मतलब वो एक इनपुट डिवाइस है। स्कैनर, स्कैनर भी आपने देखा है भाई, स्कैन करता है किसी भी चीज़ को तो वो आपकी क्या है, इनपुट डिवाइस है। मतलब लेता है ना किसी चीज़ को स्कैन करने का मतलब क्या है, कोई आप एक डॉक्यूमेंट उसमें डाल रहे हो, वो उसको स्कैन करके दे रहा है, मतलब वो इनपुट आप बेसिकली आप दे रहे हो उसमें, तो वो आपकी क्या हो गई, एक इनपुट डिवाइस हो गई। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आउटपुट डिवाइस के बारे में। देखिए मान के चलिए यहाँ से जो भी आज आप पढ़ रहे हो ना, ये आपके काम की चीज़ है, यहाँ से कुछ ना कुछ आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी। लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाएगा भले वो इसलिए था क्योंकि मुझे आपको पिक्चर्स भी दिखानी होती है, क्योंकि जब भी आप विजुअलाइज तरीके से कोई चीज़ें देखते हैं वो दिमाग में आपके लंबे समय तक रहती हैं। तो अब हम बात करेंगे ये भैया वी डी यू क्या हो गया। कभी कभार आपके पास इसका वो आ जाता है, फुल फॉर्म लिखने को आ जाती है, visual display unit. Visual display unit जो अभी आपके जैसे फ़ोन पे आप बैठे हुए हो तो वो भी एक विजुअल डिस्प्ले यूनिट है। ऐसी मॉनिटर का जो भी आप देख पाते हैं, मॉनिटर का जो आगे जो होता है जिसमें विजुअल होता है उसी को विजुअल डिस्प्ले यूनिट कहते हैं। That's it. Printer output device है, प्रिंटर सभी ने देखा है भाई, है ना। आप क्या करते हैं, computer में कोई चीज़ डालते हैं, ये माना आपके पास प्रिंटर है, प्रिंटर से वो चीज़ बाहर निकल के आ जाती है, तो ये आपका क्या है, ये आउटपुट डिवाइस है। तो यहाँ पे जो आपका ये फ्लॉपी डिस्क है, देखो अब यहाँ पे फ्लॉपी डिस्क अगेन आ गया भाई, है ना। अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। जो ये फ्लॉपी डिस्क हो गया और मैग्नेटिक डिस्क, जैसे कि मैंने आपको बताया, दोनों की दोनों ये क्या है, कैसी डिवाइस है, ये स्टोरेज डिवाइस है। स्टोरेज डिवाइस है मतलब देखो ये रीड भी कर सकता है डेटा को और इसमें राइट भी कर सकता है डेटा को, रीड राइट दोनों कर सकता है। मतलब आप इसमें स्टोर भी कर सकते हैं और इससे डेटा ले भी सकते हैं। तो जब ले भी सकते हो, जैसे सिंपल मेमोरी कार्ड होता है, उसमें आप क्या कर सकते हैं, किसी डेटा को स्टोर भी कर सकते हो और उस डेटा को ले भी सकते हो, दोनों काम कर सकते हो। ऐसी फ्लॉपी डिस्क और जो मैग्नेटिक डिस्क ड्राइव्स होती हैं, ये क्या होती हैं आपकी, ये इनपुट और आउटपुट दोनों होती हैं। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कभी कभार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान दीजिएगा इस सारी चीज़ों को। एक यहाँ पे है प्लॉटर, ये प्लॉटर दिख पा रहा है आपको, यहाँ पे जो ये प्लॉटर है, ये प्लॉटर बेसिकली क्या है, तो ये प्लॉटर जो है आपका ये वाला है। देखो प्लॉटर दिख रहा है, ये प्लॉटर ऐसे ही होता है जैसे प्रिंटर होता है ना, प्रिंटर एक छोटा वर्जन होता है, प्लॉटर बहुत बड़ा वर्जन होता है। यहाँ पे आप इसको देख भी सकते हैं, जैसे इसमें जो कागज़ दिख रहा है आपको यहाँ पे, तो ये पेपर बहुत बड़ा पेपर होता है, तो किसी बहुत जैसे बड़े बड़े वो बनते हैं मैप्स वगैरह बनते हैं, वो इसी के ऊपर बनते हैं, तो प्लॉटर के ऊपर ही वो सारा काम होता है। तो ये बेसिकली क्या है आपका, ये एक आउटपुट डिवाइस है। तो इतनी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। तीसरा स्पीकर सभी को मालूम है भाई, स्पीकर आउटपुट डिवाइस से इनपुट देते हैं आप, और आपके पास जो स्पीकर होते हैं यहाँ पे गाने वाने बजते हैं, ठीक, तो ये आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। पेन ड्राइव भी हो गया, और इसी टाइप से बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ से मान के चलिए एक आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे आपको आज कवर करवा दिए हैं। इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये कौन सी आउटपुट डिवाइस है, कौन सी इनपुट डिवाइस है। तो I hope कि अब आपको चीज़ें यहाँ से समझ में आई होंगी। बाकी यहाँ पे ये जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही हैं, कंप्यूटर्स आपको दिख रहा है, और कंप्यूटर्स को जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको दो पार्ट में computer पढ़ना है। कौन से दो पार्ट हैं भाई वो computer के? आपको computer को पढ़ना है, एक तो देखिए computer क्या होता है, एक हार्डवेयर वाला पार्ट होता है, ठीक है, एक हार्डवेयर वाला पार्ट हो गया, और एक हो गया आपका सॉफ्टवेयर वाला पार्ट। अब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का मतलब क्या है? हार्डवेयर का मतलब जिसे आप छू सकते हो, जिसे आप पकड़ सकते हो, सॉफ्टवेयर का मतलब जिसे आप छू नहीं सकते हो। अब छूने और नहीं छूने का मतलब क्या है, इस चीज़ को भी समझ लेते हैं। जितनी भी आपको यहाँ पे चीज़ें दिखाई दे रही हैं, जरा आप खुद अपने आप से एनालिसिस कीजिए, क्या आप इन चीज़ों को छू सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या क्या दिख रहा है आपको, कीबोर्ड आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, आपको यहाँ पे ये कीबोर्ड नज़र आ रहा है, मॉनिटर आपको नज़र आ रहा है, ये आपको माउस यहाँ पे नज़र आ रहा है, स्कैनर यहाँ पे है, बाकी लैपटॉप है, लैपटॉप ये सीडी रोम वगैरह है, डिजिटल कैमरा है, माइक्रोफोन आपके पास है। देखिए ये वेबकॉम यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पे स्टाइलस ये दिख रहा है आपको, ये स्टाइलस देखो पेन जैसे मैं जिसकी बात मैं कर ही रहा हूँ। प्रिंटर, राउटर, राउटर अगर किसी को पता नहीं है, ये एज अ जैसे वाईफाई होता है ना, ऐसी राउटर भी होता है, इसमें बहुत सारी चीज़ों को हम ऐड कर सकते हैं और इससे काफ़ी कंप्यूटर्स को एक साथ ऐड किया जा सकता है। ये आपका राउटर होता है। फ्लैश ड्राइव, यूएसबी ड्राइव, ठीक है, और यहाँ पे एक एम पी थ्री प्लेयर। तो ये जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही है, क्या ये हार्डवेयर है कि नहीं है? सर बिल्कुल ये हार्डवेयर है। आप इन सभी चीज़ों को छू सकते हैं, बिल्कुल आप इन सभी चीज़ों को छू सकते हैं। तो ये आपका क्या है, एक हार्डवेयर का पार्ट है। तो computer को बेसिकली हमने दो पार्ट में पढ़ रहे हैं, एक हार्डवेयर वाला पार्ट है, एक सॉफ्टवेयर वाला पार्ट है। इसको और अच्छे से समझने के लिए आपके पास यहाँ पे एक ये इमेज है। तो जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि हार्डवेयर मतलब जिन्हें आप छू सकते हैं, तो देखा होगा आपने हार्डवेयर की भी दुकानें होती हैं, कहते हैं ना ये भैया कहाँ है हार्डवेयर की दुकान, तो भैया वो हार्डवेयर की दुकान है, तो मतलब वहाँ पे वो सारी चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख रही हैं, जैसे आपका ये हो गया, ठीक, क्या है ये सीपीयू, आपका मॉनिटर हो सकता है, आपका ये स्पीकर है, आपका प्रिंटर है, आपका ऐसे ये यूएसबी है, आपका फिर राउटर है, और यहाँ पे ये भी स्पीकर जैसे या सीपीयू जैसे जो भी है, ये इस टाइप से कुछ ये जॉयस्टिक टाइप में आपको नज़र आ रहा है, ये आपके हेडफोन है, ये माउस है और ये आपका कीबोर्ड है। तो ये चीज़ें जितनी भी आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं, तो मतलब ये सारा हार्डवेयर है, सारा ये हार्डवेयर है। तो देखो यहाँ से क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, बोलने का बताओ भैया कौन सा इसमें हार्डवेयर है। अब नेक्स्ट तरफ आ जाओ यहाँ सॉफ्टवेयर, तो ये सारे के सारे सॉफ्टवेयर हैं। जैसे सभी ने गूगल क्रोम तो सभी चलाते होंगे भाई, तो कभी देखो क्या गूगल क्रोम क्या दिख, दिखता तो है, चलो ठीक है, तो क्या गूगल क्रोम पे आप हाथ लगा सकते हैं? बोलेंगे सर हाँ बिल्कुल लगाता हूँ मैं, तो फ़ोन से ऊपर से मैं टच करता हूँ गूगल क्रोम को। लेकिन क्या आपने कभी गूगल क्रोम को फ़ोन से बाहर निकाला है? क्योंकि जब चलता नहीं है इंटरनेट तो बोलोगे अरे यार गूगल क्रोम तू बाहर आ जा जरा, ऐसा तो कुछ होता नहीं है भाई। होता है क्या, किसी ने निकाला है कभी गूगल क्रोम को बाहर? बिल्कुल नहीं निकाला होगा। तो ये क्या है, आपका सॉफ्टवेयर का पार्ट है। क्यों? क्योंकि आप इसे टच नहीं कर सकते हो, आप इसे हाथ नहीं लगा सकते हो, ये आपकी स्क्रीन के अंदर है तो आप इसे हाथ नहीं लगा सकते हो। ऐसी एडोब रीडर होता है जिससे आप क्या करते हैं, पीडीएफ फाइलें निकालते हैं। पीडीएफ फाइल निकालने के लिए आपके पास ये सॉफ्टवेयर होता है, ठीक। अभी याद है सभी को मैंने सॉफ्टवेयर क्या बताया था? सॉफ्टवेयर जान लो भाई, सॉफ्टवेयर मैंने आपको बताया था कि जो भी इंस्ट्रक्शन होते हैं, इंस्ट्रक्शन मतलब जो भी अनुदेश होते हैं, इंस्ट्रक्शनों को बोल दिया अनुदेश। तो अनुदेश क्या होते हैं? जब एक साथ आप बहुत सारे काम करते हैं, एक साथ बहुत सारे काम करना, उसको बोल दिया हमने इंस्ट्रक्शन, इसको बोल दिया हमने अनुदेश, ठीक है। जैसे मैंने आपको सिंपल बताया भैया, आप मूवी भी देखते हो, आप कोई चीज़ को डाउनलोड भी कर रहे होते हो, आप किसी चीज़ को स्टोर भी कर रहे होते हो, तो computer में आप एक साथ बहुत सारे काम कर रहे होते हो, साथ में पेंटिंग भी कर रहे होते हो, तो एक साथ आप बहुत सारे काम कर रहे होते हो, इसको बोलते हैं इंस्ट्रक्शन।
एक साथ बहुत सारा काम करना। और जब आपके क्या होते हैं ये ये जब ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं, मैं लिख दूं यहाँ पे group of instruction, group of instruction मतलब जब आपके पास ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं एक ग्रुप बनेगा तो इसको बोला जाता है भाई आपका प्रोग्राम। तो प्रोग्राम समझ में आया, प्रोग्राम में कंफ्यूज नहीं होना है। और जब कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम होता है, कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम, तो इस कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम को हम नाम देते हैं सॉफ्टवेयर। अब सॉफ्टवेयर में भी कभी कंफ्यूज मत होना, कभी भी कोई पूछे कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, क्वेश्चन ये भी है यहाँ पे, तो मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन बना दिए, बता दिए आज। तो collection of program, collection of program होता है आपका भाई सॉफ्टवेयर, कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम। तो आपने सुना होगा भैया कोई भी चीज़ बनी हुई होती है उसके पीछे प्रोग्रामिंग होती है, तो ये यही प्रोग्रामिंग होती है क्या कि भैया उसमें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं, ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन उसके अंदर होते हैं। तो ये आपका हो गया सॉफ्टवेयर वाला पार्ट। तो इत-, जितने भी आपको computer के अंदर जो आइकन दिखते हैं वो सारा आपका सॉफ्टवेयर का पार्ट हो गया। देखो पेंट होता है, क्या पेंट को किसी ने कभी निकाला है कि भैया चल आजा भैया पेंट, पेंट का ब्रश ही निकाल दिया, चलो अपनी घर की दीवारें ही बनाना शुरू कर दो, नहीं तो अपनी ड्राइंग बोर्ड में पेंट करना स्टार्ट कर दो। computer का तो आता नहीं है भाई बाहर। इसी टाइप से आपने कभी इरेजर भी नहीं निकाला होगा, घर में इरेजर नहीं है, पेंसिल नहीं है, चलो यार आज चलो computer का मैं पेंट से निकाल लेता हूँ, ऐसा होता नहीं है। तो ये सारा सॉफ्टवेयर का पार्ट है। जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही हैं यहाँ पे, एम पी थ्री का जो भी दिखता है या फिर मोजिला फायरफॉक्स, ये भी जो भी ओपेरा वगैरह, इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये सारे के सारा आपके अंदर क्या है, सॉफ्टवेयर है। ये सारा का सारा जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर है, विंडोज़ वगैरह जितनी भी चीज़ें आएंगी वो सारा आपका सॉफ्टवेयर का पार्ट होता है। तो I hope कि आपको आज बहुत सारी चीज़ें यहाँ से समझ में आई होंगी। थोड़ी चीज़ें मैं बता देता हूँ आपको कि आपके लिए कौन कौन सी चीज़ें काम की हैं यहाँ से। जैसे कि कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ। देखो पहले तो आपने देखा भैया computer कैसा वर्ड है, भैया एक ये ग्रीक वर्ड है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन तो आपका ये यहाँ से बन जाता है। दूसरा जो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, वो ये ध्यान रखना है ए एल यू की फुल फॉर्म क्या होती है। दूसरा क्वेश्चन मेमोरी के बारे में अभी आपको बताऊंगा कि ई रोम पी प्रोम क्या होता है। यहाँ से आपको तीसरा क्वेश्चन ये याद रखना है कि इनपुट डिवाइसें कित कौन कौन सी होती हैं। चौथा क्वेश्चन आपको यहाँ से ये याद रखना है कि भाई आउटपुट डिवाइसें कौन कौन सी होती हैं, ए एल यू का काम क्या होता है, मेमोरी यूनिट का काम क्या होता है। ये चीज़ें हैं जो आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। बाकी मैंने चीज़ें आपको सारी बताई हैं, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इनपुट डिवाइस में क्या आता है, आउटपुट डिवाइस में क्या आता है, हर एक चीज़ की मैंने आपको यहाँ पे फोटो दिखाई है, तो याद रहना चाहिए, भूलने का कोई मतलब यहाँ पे नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पे फाइनली जो हमने बात की यहाँ पे कंप्यूटर्स के ये सारे जो भी चीज़ें होती हैं हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में, तो ये भी आपके कई बार क्वेश्चन, कई कई बार क्वेश्चन आपको पूछा गया है। तो आपके मैंने आपकी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर करवा दी हैं। नेक्स्ट वीडियोज़ में हम जो बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पे कि जनरेशन क्या थी computer की, मतलब computer के बारे में जान लिया बेसिक कि कैसा काम करता है भाई, हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है। अब हम ये जानेंगे कि इसकी जनरेशन क्या है। जनरेशन ऑफ computer मतलब सबसे पहले कौन बना, फादर ऑफ computer किसे बोला जाता है, पहला computer कौन था, दूसरा कौन था, तीसरा कौन था, और इस टाइप से यहाँ पे इस टाइप से आपकी जो ये computer की क्लासेस हैं uksssc से रिलेटेड या फिर आप ट्रिपल सी की अगर तैयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेड, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाएंगी। तो I hope कि आपको जितनी चीज़ें मैंने आज बताई हैं कुछ तो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर कुछ भी अच्छा लगा है, थोड़ा भी अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप सपोर्ट करेंगे तो वीडियोस आगे आएगा, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो ये वीडियो आज के बाद ऐसे ही स्टॉप हो जाएगा। So now it will totally depends on you people because you all are family of Saksham Academy. So जैसे भी होगा हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.